तो दोस्तों आज Audacity की हम ये तीसरी क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। बिल्कुल जो सीरीज हमारी चल रही है जीरो से एडवांस लेवल की Audacity के लिए, उसका ये तीसरा पार्ट है। और आप लोगों ने अभी तक मेरी दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले ये वाली और ये वाली वीडियो को जरूर देख लीजिए। इसमें मैंने आपको सारी जानकारी दी हुई है किस तरह से आपको अपने माइक्रोफोन को अटैच करना है अपने कंप्यूटर के साथ में, डेस्कटॉप के साथ में, या फिर लैपटॉप के साथ में, या फिर अपने मोबाइल फोन के साथ में भी आप ये सारे काम कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं, चलिए करते हैं स्टार्ट। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho. तो दोस्तों चलते हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर, फिर मैं आपको बताता हूं क्या करना है। तो दोस्तों ये आ गई हमारी डेस्कटॉप की स्क्रीन। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है अपनी पिछली दो वीडियोस के अंदर कि ये मेरा बहुत पुराना वर्जन है जो भी मैं Audacity को चला रहा हूं। अगर आप लोग अभी मेरी वीडियो पर नए आए हैं तो इसे आप देख लीजिए। यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर 2.1.2 यहां पर आप देखेंगे ये वर्जन है, और अब जो चल रहा है वो वर्जन चल रहा है आपका 3 पॉइंट समथिंग। तो ये तकरीबन मेरे ख्याल से 2-3 साल पुराना मेरा वर्जन है। तो इसमें जो भी मैं करूंगा वो सेम सारी प्रोसेस आपको नए वाले में वैसी की वैसी ही मिलेंगी, बस थोड़ा लेआउट इसका थोड़ा सा अलग है। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों कि अपने माइक को हम अटैच कर लेते हैं अपने Audacity के अंदर, यानी कि अपने लैपटॉप के अंदर। तो दोस्तों आप लोग जानते ही हैं मेरे पास में ये HP का माइक्रोफोन है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप चाहें तो इसे खरीद सकते हैं अगर इसकी ऑडियो क्वालिटी आपको अच्छी लगती है तो। ये बहुत ही अच्छा माइक है, इसमें माइक भी मिलता है आपको और यहां से आपके लिए आउटपुट का सोर्स भी मिलता है, यानी कि आप सुन भी सकते हैं और अपनी आवाज को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा लगा था मुझे, इसकी क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी लगती है, तो इसलिए मैं जो भी सिंगिंग की रिकॉर्डिंग करता हूं या कुछ भी इससे रिकॉर्ड करता हूं वो बहुत ही क्वालिटी और शार्प आती है, बहुत ही नॉइस इसमें बहुत ज्यादा कम आती है। तो चलिए इसे मैं अटैच कर लेता हूं, उसके बाद हम लोग करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों ये मैंने अटैच कर लिया है। अब ये मैं माइक को कुछ इस तरह से घुमा करके मैं अपने कानों पर इस तरह से पहन लूंगा ताकि मुझे अपनी आवाज़ भी आए जो मैं रिकॉर्ड करूंगा इसके अंदर, और आप लोगों को भी मेरी आवाज़ आए। तो जो अभी मैं बोल रहा हूं वो रिकॉर्ड हो रही है इस माइक से, और जो भी मैं Audacity के अंदर बोलूंगा वो आएगी आवाज़ इसके अंदर से, क्योंकि ये वाला माइक मैंने अपने सीधे कैमरे के अंदर लगाया हुआ है और ये वाला जो माइक है ये वाला माइक लगा हुआ है मेरे एक लैपटॉप के अंदर। तो इसमें देखते हैं हम किस तरीके से क्या करना है। तो दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पर जो आपको ये बटन दिख रहा है ये बटन होता है रिकॉर्डिंग का। तो जो हमें रिकॉर्ड करना है इसके अंदर वो यहाँ से हम रिकॉर्ड करेंगे। जैसे कि हम कोई गाना गाते हैं और गाना गाने के बाद हम देखते हैं कि किस तरह से साउंड करता है। तो मेरी आवाज़ ज़्यादा अच्छी तो नहीं है, अभी रात का वक्त हो रहा है और मैं यहाँ पर एक कोई भी रैंडमली गाना रिकॉर्ड कर लेता हूँ। तो, तो चलिए मैं गाना रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छा सा गाना है। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम वो इरादा। तो यहाँ पर ये मैंने गाना रिकॉर्ड कर लिया है। अब इसको सुनकर देखते हैं कि इसमें किस तरह की साउंड आ रही है। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा। तो दोस्तों कुल मिलाकर के ये एक सैंपल मैंने रिकॉर्ड कर लिया है रैंडमली बहुत जल्दी से। और ये मैंने इस माइक से क्यों किया है, देखिए जब हम सिंगिंग करते हैं तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हमारे पास में माइक होते हैं, या जो लोग स्टूडियोज़ में रिकॉर्डिंग करते हैं उनके पास बहुत अच्छे माइक्स होते हैं। मेरे पास में पूरा सेट है माइक का जो कि ऊपर रखा हुआ है, लेकिन मैं उसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ अभी, क्योंकि मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि आपके पास कोई इतना डायनामिक सिस्टम नहीं होगा, एक नॉर्मल सा एक माइक होगा, तो उससे किस तरह से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं आप बेस्ट क्वालिटी में। तो आज हम कोई भी प्लगइन इसमें एक्सटर्नल वाला यूज़ नहीं करने वाले हैं। आज हम प्लगइन जितने भी यूज़ करेंगे वो इंटरनल वाले करेंगे, यानी कि जो ऑडेसिटी हमें देता है, तो उससे भी हम आवाज़ को बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है दोस्तों, अच्छा एक बात और बता देता हूं मैं आपको, जितने भी मैं इसमें शॉर्टकट्स को इस्तेमाल करने वाला हूं या फिर जो भी मैं इसमें करने वाला हूं वो मैंने पिछली वीडियो में सिखा चुका हूं। अब मैं उसको बार बार नहीं सिखाऊंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी। तो हम सिंपली क्या करेंगे, जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है सबसे पहले इसको आप यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो यहाँ से पहले सेलेक्ट करेंगे माउस की मदद से और इसे पकड़ के खींच देंगे। और यहाँ से आप डिलीट दबा सकते हैं, तो डिलीट दबाते ही यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, आगे का पार्ट थोड़ा सा इसे भी काट देते हैं। अब यहाँ देखिए हमारे पास में ये सैंपल रह गया है पूरा। अब इस सैंपल में सबसे पहले हमें ये चेक करना है कि नॉइस कहाँ कहाँ पर है। क्योंकि अभी रात के तकरीबन दस साढ़े दस बजे का टाइम हो रहा है और जिसकी वजह से मेरे सराउंडिंग जितनी भी नॉइस है वो बहुत ज़्यादा कम है। और चूँकि मेरा रूम जो है वो बहुत ज़्यादा अंदर की साइड में है, मेरे घर के अंदर, तो बाहर का शोर बिल्कुल भी इस रूम में नहीं आता है। हालांकि मैंने अपने फ़ैन भी बंद किए हुए हैं और अपना रूम डोर भी मैंने बंद किया हुआ है। तो यहाँ पर आपको इस बात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि आपके यहाँ पर नॉइस बहुत ज़्यादा कम होनी चाहिए। दूसरा स्टेप इसके अंदर क्या आता है कि अगर थोड़ी बहुत इसके अंदर नॉइस आ भी जाती है तो हम उसको अपने सॉफ्टवेयर की मदद से भी हटा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ी सी ये नॉइस मेरे सांस की आवाज़ होगी, एक बार सुनकर देख लेते हैं इसे। ये देखिए इस तरह के समय जब मैं जब हम सांस लेते हैं सिंगिंग करते हुए तो वहाँ पर भी आवाज़ हमारी रिकॉर्ड हो जाती है। तो इस चीज़ को रिमूव करने का बहुत आसान तरीका है दोस्तों। और आगे सुनकर देखते हैं दोस्तों ये किस चीज़ की आवाज़ है यहाँ पर।
देखिए ये भी मेरे सांस की आवाज़ है। तो हम किसी भी सांस की आवाज़ को इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इफेक्ट कंट्रोल में जाएंगे और इफेक्ट कंट्रोल के बाद यहाँ पर आपको एक मिलेगा नॉइस रिडक्शन। तो यहाँ पर नॉइस रिडक्शन के अंदर जैसे ही आप आएंगे यहाँ पर आपको यहाँ क्लिक करना है step one get noise profile के ऊपर। अच्छा, जो नया वर्जन है उसमें भी ये बिल्कुल सेम प्रोसेस ऐसे ही काम करेगा। इसे क्लिक कर लीजिए। इसे क्लिक करने का मतलब यह है कि हमने सॉफ्टवेयर को बता दिया है कि इस तरह की आवाज़ को हमें पूरी वॉइस में से रिमूव करना है। तो अभी हमने सेलेक्ट किया है, अब इसको कंट्रोल ए दबाइए आप और ये पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद में इफेक्ट में जाइए, वहीं पर आइए नॉइस रिडक्शन में। पहले हमने गेट नॉइस प्रोफाइल किया था, लेकिन अब की बार में हमें सिर्फ क्या करना है, ओके। तो जैसे ही आप ओके करेंगे, इस सॉफ्टवेयर में से जो भी आपकी सांस की आवाज़ थी वो रिमूव हो जाएगी या बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो एक बार प्ले करके देख लेते हैं।
क्या हुआ तेरा।
तो देख रहे हैं हमारी सांस की आवाज़ बहुत ज़्यादा कम हो गई है। यहाँ पर देखते हैं, इस जगह पर आप देखेंगे यहाँ पर भी सांस की आवाज़ थी, तो देखते हैं सुनकर।
वो
देख रहे हैं आप, बहुत ज़्यादा कम हो गई है। तो इस तरह से हम अपनी सांस की आवाज़ को हटा सकते हैं, या इवन कोई भी आपकी साउंड है यहाँ पर कोई कटपट की आवाज़ भी होती तो उस, उसको भी हम हटा सकते थे सिंपली। तो ये तो हो गई हमारी नॉइस रिडक्शन। इस तरीके से हम छोटी मोटी नॉइस रिडक्शन करते हैं, लेकिन मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि ज़्यादा नॉइस रिडक्शन किस तरीके से आप हटा सकते हैं। तो ये तो हो गई इसकी बात। अच्छा, अब आपको यहाँ पर थोड़े थोड़े ये आपको चील कौवे से दिखाई दे रहे हैं उठी उठी। आप इसे अगर जूम करके देखेंगे तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर इस जगह पर, तो ये देखेंगे ना इस जगह पर, तो ये जो है आपके क्या है, ये आपकी थोड़ी थोड़ी सांसों की आवाज़ है। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल और एल दबा देंगे, तो ये जो बची कुची थी वो भी यहाँ से कट जाएगी। ये देखिए यहाँ पर थोड़ी सी आई हुई है, तो कंट्रोल एल दबा देंगे तो ये कट जाएगी। तो इस तरीके से ये तो हो गया हमारा सबसे पहले नॉइस रिडक्शन। अब इसके बाद हमें इफेक्ट कौन-कौन से लगाने हैं। सबसे पहले आपको लगाना है कंप्रेसर। तो कंप्रेसर के अंदर आ जाइए आप लोग, यहाँ पर दिखाई देगा आपको कंप्रेसर, तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद जो आपकी सेटिंग है उसको डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। मेक श्योर कर लीजिएगा यहाँ पर चेक होना चाहिए आपका। थोड़ा बहुत अगर चाहें तो यहाँ पे आप इसे हटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं इसको ऐसे ही रखूँगा, इसी से बहुत अच्छी आवाज़ आपकी बन जाएगी। तो ये देखिए हमारी अब ये आवाज़ थोड़ी सी फैल गई है। अब इसे देखते हैं सुनकर।
क्या हुआ तेरा वादा।
देख रहे हैं आप, आपकी वॉइस थोड़ी सी बूस्ट हो गई है। अब यहाँ पर क्या करना है, ये वीडियो मैं स्पेशली सिंगर्स के लिए बना रहा हूँ, जो सिंगर्स Audacity पर अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करना चाहते हैं या करते हैं, लेकिन उनको नहीं पता किस तरह से रिकॉर्ड करना है, कौन से इफेक्ट लगाए जाते हैं। जो अभी न्यू कमर्स हैं, जो आए हैं इस पर नया नया सीख रहे हैं, तो ये सब चीज़ें उनके लिए हैं। यहाँ जीरो से हीरो तक का सफ़र मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आप लोगों के सभी कॉमेंट्स पढ़ता हूँ और उनके जवाब भी आप लोगों को तुरंत देता हूँ। तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट। अब हमें क्या करना है, इसकी एक कॉपी बनानी है। कॉपी बनाने का सिंपल सा एक बहुत ही आसान तरीका है। कंट्रोल सी करिए यानी कि कॉपी, और कंट्रोल we कर दीजिए तो वहां पेस्ट हो जाएगा। तो कंट्रोल सी कंट्रोल we करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा, यानी कि कॉपी बन जाएगी। तो देखिए कंट्रोल सी करा और मैंने फिर यहाँ से नीचे कर दिया कंट्रोल we. तो देख रहे हैं आप हमारे पास में चार सेट हो गए, दो ये वाले और दो ये वाले। इसका एक तरीका और भी है। इसका एक तरीका क्या है, आप इस ट्रैक को सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी दबा दीजिए, तो कंट्रोल डी दबाएंगे तब भी आपकी कॉपी डायरेक्ट हो जाएगी। अच्छा, इसका एक तरीका और भी है, आप यहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ एडिट में जाइए, यहाँ पर आप डुप्लीकेट पे करेंगे तो ये भी आ जाएगा, इसका दूसरा फाइल यहाँ पर बन के तैयार हो जाएगा। तो ठीक है, अब यहाँ से मैंने आपको इतने सारे शॉर्टकट बता दिए हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए अब ये आ गया, इस पर आप नेम कर दीजिए, यहाँ पर एक नेम करने का आता है तो इस पर एक नेम कर दीजिए, इस पर डाल दीजिए आप Reverb. तो यहाँ पे हम Reverb डालते हैं। देखिए यहाँ पर ये नाम लिखा हुआ Reverb. तो अब हम इसके ऊपर Reverb अप्लाई करेंगे, देखते हैं Reverb अप्लाई करके कैसा लगता है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है Reverb का, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर रिव्यू दिखाई दे रहा होगा आपको। इस रिव्यू को पहले हम सुन के देख लेते हैं किस तरीके की हमारी साउंड आती है।
क्या हुआ?
ठीक है दोस्तों, अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे चेक, देखिए यहाँ पर हो सकता है आपके यहाँ पे चेक ना लगा हुआ, लेकिन आप यहाँ पे चेक लगा लीजिएगा। तो दोस्तों आप लोग मेक श्योर कर ले कि यहाँ पर चेक आपका होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं चेक करके सिंपली मैं इसको चेक करने के बाद यहाँ पे कर दूंगा ओके। ओके करने के बाद अब आप देखेंगे कि आपकी आपकी जो वॉइस है बहुत ज़्यादा सिकुड़ जाएगी। उसके बाद ये अब आपका जो चैनल बन चुका है, ये पूरा चैनल आपका बन चुका है Reverb का। अब हम इसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं इसकी वॉइस को। तो हम इसे पहले थोड़ा सा बिल्कुल पीछे लेके जाते हैं और अब प्ले करके देखते हैं और धीरे धीरे हम Reverb को बढ़ाएंगे, फिर देखेंगे हमें कितना रखना है। तो यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ।
क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा।
तो देख रहे हैं आप कितनी खूबसूरत आवाज़ लगने लगी है सिर्फ और सिर्फ Reverb डालने से। अभी हमें इसके अंदर और भी बहुत सारा काम करना बाकी है। तो दोस्तों अब हम क्या तो दोस्तों अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर इसे सेलेक्ट करेंगे इस ट्रैक को, और इस ट्रैक को सेलेक्ट करने के बाद मैं इसे कंट्रोल डी और कंट्रोल डी से मैंने फिर से एक कॉपी बना ली है।
क्या
इस पर नाम लिखने वाले हैं दोस्तों पिच। अब यहाँ से हम अपनी, अपनी आवाज़ की पिच को थोड़ा सा या तो हाई करेंगे या लो करेंगे। अब देखते हैं हमारी आवाज़ पर कौन सा सूटेबल होता है। तो यहाँ पे इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इफेक्ट में जाइए, यहाँ पर आ जाएगा चेंज the pitch. अब यहाँ पर आने के बाद आपको ये नॉब्स मिल जाती है, इसे लेके जाएंगे पीछे की ओर और यहाँ पे तकरीबन आपको कर लेना है 20-21 के आसपास। मैं यहाँ पर 21 रख लेता हूँ और इसे मैं ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद प्रोसेसिंग करेगा, उसके बाद हम इस नोब्स को थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे। अब हम प्ले करेंगे और प्ले करने के बाद हमें जितने की ज़रूरत होगी हम उतना बढ़ाएंगे। एक बैकग्राउंड से एक भारी सी आवाज़ आएगी, आप इसको गौर से सुनिएगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग एक हेडफोन लगा लें या फिर अपने जो बड्स हैं उनको लगा लें। बहुत ध्यान से सुनना है आप लोगों को ये चीज़, ताकि आप लोग छोटे-छोटे नोट्स पकड़ पाएँ। तो देखिए,
क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम।
तो देख रहे हैं आप पीछे से एक बहुत भारी सी आवाज़ आ रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए दोबारा से,
तेरा वादा,
अब मैं आपको म्यूट करके सुनाता हूँ, फिर सुनिएगा।
तेरा वादा,
एक खुरखुरी सी आवाज़ आ रही है, देखिए।
तेरा वादा।
तो ये आपकी आवाज़ को एक बूस्ट देता है, पीछे से एक बेस देता है, जो कि सुनने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद हम इसे इतना रखेंगे। इसके बाद अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब ये जो हमारी मेन वॉइस की क्लिप है इस पर हमें लगाने हैं और ज़्यादा इफेक्ट। मैं लगाना चाहता हूँ इसके ऊपर थोड़ा सा इक्वलाइज़र। इक्वलाइज़र के अंदर यहाँ पर आप आएंगे इधर और यहाँ पर आपको मिल जाता है ट्रेबल बूस्ट। यहाँ पर करने के बाद इसे कर देंगे आप सिंपली ओके। ओके करने के बाद आपकी वॉइस में एक झनकार आ जाएगी जो कि सुनने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। सुनिएगा,
क्या हुआ,
हम सोलो सुन रहे हैं, यानी कि सारे इफेक्ट मैंने बंद कर दिए, अब सिर्फ अपनी आवाज़ को सुनिएगा।
क्या हुआ तेरा वादा,
तो दोस्तों केवल इतने इफेक्ट लगाने से ही आपकी आवाज़ एक एडवांस लेवल तक पहुंच सकती है। तो ये थे इसके अंदर आने वाले इफेक्ट के साथ हम जितने भी इफेक्ट लगाए हैं वो इसके अंदर आने वाले थे, यानी कि Audacity के अंदर जो आते हैं इंक्लूड। लेकिन अब जो वीडियो आएगी आगे उसमें हम एक्सटर्नल प्लगइन्स के बारे में बात करेंगे। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स का ये कहना था कि सर हमें जो है आप प्लगइन्स के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना के दीजिए जिसमें हम प्लगइन्स का प्रॉपर इस्तेमाल कर सकें। तो दोस्तों अब आपका इंतजार खत्म हो चुका है। इसका जो फोर्थ पार्ट आने वाला है मैं उसमें सभी इफेक्ट्स के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं, किस तरह से आपको कौन से इफेक्ट का कब यूज करना है, उसमें हम जीरो लेवल से सीखने वाले हैं। ये वीडियो केवल उनके लिए थी जो अपनी सिंपल वॉइस रखना चाहते हैं, कोई एक्सटर्नल इफेक्ट उनके में डाउनलोड नहीं है, जो अपनी आवाज को बहुत क्रिस्पनेस देना चाहते हैं और अपनी आवाज को एक एडवांस लेवल तक लेकर जाना चाहते हैं। तो ये तो थी बहुत सिंपल सा प्रोसेस। इसमें हमने तीन चार इफेक्ट लगाए हैं और उसके अंदर हमारा जो ओवरऑल वॉइस स्ट्रक्चर है बहुत ही ज्यादा यूनिक और बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो चुका है, जैसे कि आप लोग सुन सकते हैं। लेकिन अब जो हम इसमें इफेक्ट लगाएंगे, चाहे वो ओटीटी हो या फिर आप बात करें ऑटो ट्यून की, तो हम इसके अंदर वो सब कुछ सीखने वाले हैं। कहां से डाउनलोड करेंगे वो मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, आप लोग ये माइक खरीदना चाहते हैं तो दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इन माइक को चेकआउट करके ज़रूर देखिएगा। ये बोया का माइक है और जो अभी मैं सिंगिंग की रिकॉर्डिंग कर रहा था वो हमारा था एचपी का। दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके बाई कर सकते हैं।
यूट्यूब पे आए हैं सारे टेक्निकल भाई, जिनके वीडियो से होगी टेक्निकल की नाम हमारा टेक्निकल नॉलेज का संचार, साथ लेके आए हैं हर यूट्यूब पे हमारा प्यार। टेक्निकल Saho, टेक्निकल Saho, सबको सिखाए यूट्यूब पे टेक्निकल Saho, हर सवाल का जवाब ये टेक्निकल गुरु। टेक्निकल Saho, टेक्निकल Saho.